अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel yummy food with Sana. आज मैं आपके साथ एक vegetarian kabab की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम बनाने जा रहे हैं soyabean ke kabab. तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी को। तो soyabean ke kabab बनाने के लिए सबसे पहले हम सोयाबीन को पका लेंगे। तो यहाँ मैंने एक पतीली में पानी ले लिया है और इसे मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। जैसे ही हमारा पानी गर्म होने लगेगा हम इसमें डालेंगे नमक। तो यहाँ मैं आधा चम्मच नमक इसमें डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे सोयाबीन। यहाँ मैंने तकरीबन पाव किलो सोयाबीन लिया है। सोयाबीन को पानी में डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसे गर्म पानी में तकरीबन 5 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से नरम हो जाए। तो 5 मिनट हो गए हैं। अब हम हमारे सोयाबीन चेक कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सोयाबीन अच्छे से फूल गए हैं। अब हम इसका ये पानी फेंक देंगे और 2 पानी से इसे अच्छे से धो लेंगे और इसे निचोड़ के एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए सोयाबीन को मैंने अच्छे से धो के निचोड़ लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इस उबले हुए सोयाबीन को मिक्सी में डाल के दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। तो इस कबाब के लिए हम एक मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने तकरीबन 5 हरी मिर्चें ली है और 10 लहसुन के कलियाँ लिए। इसमें मैं डालूँगी 1 चम्मच ज़ीरा और लहसुन, हरी मिर्ची और ज़ीरे को हम मिक्सी में डाल के मोटा मोटा सा पीस लेंगे और फिर हम इस मसाले को कबाब में इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए अभी करते हैं कबाब की तैयारी। तो यहाँ मैंने एक पतीले में तकरीबन 5 उबले हुए आलू ले लिए हैं। ये अंदाजे में आधा किलो है। इसे मैंने मैश कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने सोयाबीन उबाल के और इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था वो हम इसमें डाल देंगे पूरा का पूरा।
अब हम इसमें हमारे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ, 2 चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। साथ ही में मैं इसमें डालूँगी 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे Amchur powder. अगर आमचूर नहीं है तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और ये मैगी मसाला मैजिक, ये मैं डाल रही हूँ आधा पैकेट। अब जो हमने हरी मिर्ची, लहसुन और ज़ीरा पीस के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। साथ ही में मैं इसमें डालूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी मसाले डालने के बाद हम इसे आलूओं के साथ एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें एकदम अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ मैं स्पून से इसे मिक्स कर रही हूँ। तो ये देखिए सभी चीज़ों को हमने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया। तो मुझे ये बैटर हल्का सा गीला लग रहा था तो मैं इसमें अब डालूंगी बेसन। यहाँ मैं 2 बड़े चम्मच बेसन डाल रही हूँ। आप बेसन के अलावा इसमें कॉर्नफ्लावर या फिर ब्रेड क्रम्ब भी डाल सकते हैं, तो इससे हमारे कबाब में अच्छी बाइंडिंग आएगी। तो बेसन डालने के बाद हमने इसे एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया और हमारा एक अच्छा सा बैटर तैयार हो गया। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी ज़्यादा गीला नहीं है। तो अब हम इसके कबाब तैयार करेंगे। तो यहाँ हम इसमें से थोड़ा सा बैटर लेंगे। मैंने हाथों को पहले से ही ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया था और हम इसका एक बॉल बनाएंगे। अब जितने बड़े आपको कबाब चाहिए उतने बड़े साइज़ का आप बॉल बनाइएगा। फिर हम इसे हथेलियों से ऐसे फ्लैट करके इसे एक टिक्की का शेप दे देंगे, यानी कि कबाब का शेप दे देंगे। जैसे कि मैंने तैयार किया, बिल्कुल इसी तरीके से हम बाकी के भी कबाब तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ मैंने कुछ कबाब तैयार करके रख दिया है। अब हम इस कबाब को करेंगे फ्राई।
तो soyabean ke kabab फ्राई करने के लिए यहाँ मैंने एक पैन गरम करने के लिए रख दिया है और इसमें मैंने तकरीबन 2 से 3 टेबलस्पून Oil डाला है। तो हम कबाब को shallow fry करेंगे, इसलिए मैंने थोड़े ही तेल का इस्तेमाल किया है। अब मैं थोड़े से कबाब का बैटर इसमें डाल के देखूंगी कि हमारा Oil गर्म हो गया है या नहीं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं Oil हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके हमारे कबाब फ्राई करेंगे। तो बड़े ही ध्यान से एक एक करके हम इसमें कबाब रखते जाएंगे। तो एक टाइम में आपको ज़्यादा कबाब एक साथ नहीं डालना है। मैंने फ़िलहाल 3 ही कबाब डाले हैं। कबाब को हम फास्ट फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। जैसे ही 1-2 मिनट में ये नीचे से अच्छे से ब्राउन हो जाएंगे तो हम इसे पलट देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं 2 स्पून का इस्तेमाल कर रही हूँ इसे पलटने के लिए। बिल्कुल उसी तरीके से आप बड़े ध्यान से इसे पलटिएगा, क्योंकि ये कबाब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आप इसे एकदम झटके से पलट दोगे तो ये टूट भी सकते हैं। तो ये देखिए तीनों कबाब को मैंने बड़े ध्यान से पलट दिया। अब मैं इसे दूसरी साइड से भी हाई फ्लेम पे ही पकने के लिए छोड़ दूँगी। ये 2 से 3 मिनट में आराम से पक जाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छे गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए हैं। अब मैं इसे निकाल दूँगी। तो बड़े ही ध्यान से एक एक कबाब को हम इसमें से निकाल लेंगे। जो एक्सेस Oil है हम उसका ड्रेन आउट कर लेंगे और इसे हम किचन टॉवल पे निकाल लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से हम बाकी के कबाब भी फ्राई कर लेंगे। बस कुछ चीज़ों का हमें ध्यान देना होगा कि एक बारी में आपको 3 से 4 कबाब ही फ्राई करने हैं और कबाब को आपको मीडियम से हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। तो हमने हमारे सारे कबाब फ्राई कर लिए। तो चलिए अब मैं करती हूँ इसे डिश आउट। तो ये देखिए हमारे vegetarian kabab रेडी हो गए हैं। मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और साथ ही मैं इसे थोड़े से प्याज के स्लाइस और पुदीने के पत्तों के साथ गार्निश कर लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कितने अच्छे ब्राउन हुए हैं ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे चाहे तो टमाटो केचप या पुदीने के चटनी के साथ खा सकते हैं। और अगर आपको मेरे ये वेजिटेरियन soyabean ke kabab अच्छे लगे हैं तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे channel yummy food with Sana को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।